Hello everyone, welcome to my channel. So आज के इस वीडियो में हम क्रिस्पी करारी aloo tikki chaat बनाएंगे। aloo tikki chaat तो हम सभी को काफ़ी पसंद होता है, तो चलिए हम इसकी इजी सी रेसिपी की ओर चलते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे वन एंड हाफ कप काबुली चना को ओवरनाइट करके सोक करके रख दिया था पानी में। अब इसके सारे पानी स्ट्रेन करके हमने रख लिया और यहाँ पे हमने थ्री मीडियम साइज़ अनियन को फाइनली चॉप करके रख लिया है। और अब भी हम यहाँ पे कुछ अदरक लहसुन, दो यहाँ पे हरी मिर्च है, चार से पाँच लहसुन है और दो से तीन टुकड़े अदरक के हैं। इन सबको हम जो है आप या तो फिर फाइनली एक पेस्ट बना सकते हैं या फिर इसको आप चॉप कर सकते हैं। यहाँ पे कुकर जो है वो गर्म हो चुका है, तो फिर हम यहाँ पे ऐड करेंगे मस्टर्ड ऑयल। आप अपने पसंद के कोई भी ऑयल ले सकते हैं। तो अब यहाँ पे हम वन टीस्पून जीरा ऐड करेंगे, दो तेज़पत्ता और सूखी लाल मिर्च, दो से तीन काली मिर्च, लौंग और एक बड़ी इलायची ऐड करेंगे। और उसके बाद जैसे ही ये सब ब्राउन हो जाएगा थोड़ा सा, तो फिर हम इसमें प्याज को जो हमने बारीक काट करके रखा था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो चलिए हम प्याज को इसमें ऐड कर देते हैं और हम फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और लो फ्लेम पे हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक थोड़ा सा फ्राई करना है प्याज को, और बीच-बीच में इसे हम स्टर करते रहेंगे। तो चलिए अब हम इसमें जो है एक बार चेक कर लेते हैं पहले कि प्याज का कलर जो है चेंज हुआ है या नहीं। तो स्लाइटली चेंज हुआ है, बट कोई नहीं। अभी इसे हमें इसमें थोड़ा सा लहसुन अदरक जो हमने क्रश करके रखा था एक मिक्सर ग्राइंडर में, तो हम इसमें ऐड करेंगे। तो चलिए अब इसमें हम लहसुन अदरक हरी मिर्च जो है वो ऐड कर देते हैं। इसे भी एक बार हम चला दें अच्छे से, जिससे कि लहसुन अदरक का जो कच्चापन है वो निकल जाए। और जब वो एक बार वो निकल जाएगा, उससे अच्छी खुशबू आने लग जाएगी, तो फिर हम इसमें काबुली चने को ऐड कर देंगे। मीनवाइल हमें इसे स्लो फ्लेम पे ही स्टर करते रहना है। फ्लेम आप बिल्कुल भी हाई ना रखें, मीडियम या फिर आप लो पे इसे रख सकते हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे काबुली चने, जो मैंने पहले ही कहा था ओवरनाइट हमने इसे सोक करके रख दिया था। अगर आपको बहुत जल्दबाजी है तो आप दो से तीन घंटे इसे गर्म पानी में भी डाल सकते हैं, ये अच्छे से फूल जाएगा। इसी में हम अच्छे से इसमें मिला देंगे और इसमें अब हम ऐड करेंगे नमक। नमक आप बिल्कुल अपने टेस्ट के हिसाब से ही ऐड करें। मैंने यहाँ पे वन टेबल स्पून नमक एंड हाफ टेबल स्पून हल्दी ऐड किया है। और हम यहाँ पे one tablespoon Kashmiri red chilli powder add करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे जो है वन टेबल स्पून धनिया पाउडर एंड वन टीस्पून गरम मसाला ऐड करेंगे। उसके बाद वन टीस्पून हम इसमें ऐड करेंगे जीरा पाउडर एंड वन टीस्पून हम इसमें ऐड करेंगे चिकन मसाला। चिकन मसाला से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है, तो आपको ज़रूर ऐड करें अगर आपके पास अवेलेबल हो तो। और इसमें हम ऐड करेंगे छोटे वाले ग्लास से हाफ ग्लास पानी, जिससे कि मसाला जो है इसमें काफ़ी अच्छे से मिल जाए। यहाँ मैं एक चीज़ कहना चाहूँगी कि हम जनरली जब बाहर खाते हैं यहाँ पे जो स्टॉल पे, तो वहाँ पे छोले में वो लोग प्याज नहीं यूज़ करते हैं, क्योंकि उन्हें सुबह से लेकर शाम तक इसे बेचना होता है। तो जनरली ऐसे में छोले ख़राब हो जाते हैं। अगर आप घर पे बना रहे हैं तो प्याज ऐड कर सकते हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है।
तो यहाँ पे जो हम यहाँ पे नौ नौ जो है आलू लेंगे छोटा बड़ा साइज़ का, और इसे हम पहले एक मैसर से मैश कर देंगे क्योंकि आलू काफ़ी गर्म है। अगर हम गर्म आलू को हाथों से मैश करेंगे तो हाथ हमारे जल सकते हैं। तो पहले आप जो है इसे एक मैसर से मैश कर लें और जैसे ही थोड़ा बहुत मैश हो जाएगा तो फिर इसमें सारे जो भी हमें इसमें इंग्रेडिएंट्स ऐड करने वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक का बिल्कुल कम ऐड करें क्योंकि हमने छोले में भी नमक ऐड किया है। उसके बाद हम इसमें क्रिस्प क्रिस्पीनेस लाने के लिए हम यहाँ पे ऐड करेंगे वन टेबल स्पून सूजी और one and half table spoon हम यहाँ पे कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून आमचूर पाउडर और यहाँ पे मैंने रेड चिली फ्लेक्स ऐड किया है। अगर ये आपके पास से अवेलेबल ना हो तो कोई नहीं, आप सूखी लाल मिर्च को भी और उसमें मिक्सर में आप इसको ब्लेंड करके ऐड कर सकते हैं। तो फिर हम यहाँ फ्रेश धनिया पत्ता और बारीक कटी प्याज ऐड करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे वन टीस्पून जीरा पाउडर। अगर आप इसमें चाहे तो हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, ये आपके टेस्ट पे डिपेंड करता है। पहले हम इसे हाथों से अच्छे से मिलाएँगे। इसमें आप पानी बिल्कुल भी ऐड ना करें, इसमें पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो इसे क्रिस्पी बनाने के लिए सूजी की जगह ब्रेड क्रम्स भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए ये एक डो बनके तैयार हो चुका है। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने इसमें पानी ज़रा भी ऐड नहीं किया था। अब हम इसे हाथों को साफ़ करके हाथ पे हम लेंगे ऑयल बस ग्रीस करने के लिए। पहले दोनों हथेलियों के बीच ऑयल को अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद हम इसमें क्या करेंगे, इसका tikki बनाने के लिए इस डो से हम छोटी छोटी लोई लेंगे। आप बिल्कुल ऑप्शनल, आपको जैसा पसंद हो इसे आप मोटा रखना चाहे पतला रखना चाहे, आपको जैसा पसंद हो आप बिल्कुल वैसा लें। बट हम जो tikki बनाएँगे वो काफ़ी बिल्कुल भी दरदरा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल इससे काफ़ी अच्छे तरह से चिकना होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं, इसलिए हमने हाथों में तेल लिया है क्योंकि ये हाथ में चिपक भी नहीं रहा है। और इसे अच्छे से हम किनारे से सॉफ्ट कर लेंगे और इसे हम रख देंगे। इसी तरीके से हम बाकी के जो tikki है वो अपने हिसाब से अपने पसंद के अकॉर्डिंग हम इसको शेप एंड साइज़ दे सकते हैं। तो हम बाकी के tikki भी इसी तरह से बना के रख लेंगे और जब सारी tikki तैयार हो जाए तो इसे हम हाफ एन आवर के लिए फ्रिज में अच्छे से सेट होने के लिए रख देंगे। तो हमें tikki को इसी तरीके से अंगूठे से दबाना है और फ्लैट करके रख लेना है। तो चलिए अब इसे हम फ्रिज में रख देते हैं तकरीबन हाफ एन आवर के लिए। अब हम चेक करते हैं, यहाँ पे हमने मसाले में पानी डाल के ऐड कर दिया, डाल के इसे हम लो फ्लेम पे ढक दिए थे दस मिनट के लिए। तो पहले हम इस पर चेक कर लें एक बार कैसा है इसका सिचुएशन है। तो ये तो सही लग रहा है। अभी इसे हम फ्लेम हाई करके थोड़ा सा भूनेंगे, उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे पानी।
तो चलिए इसे हम स्टर करते रहेंगे इसी तरीके से। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से भुन चुका है। हमने इसे काफ़ी देर तक जो है तकरीबन 10 मिनट तक इसे हमने लो फ्लेम पे कवर करके रखा था। इससे काफ़ी अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे तकरीबन बड़े ग्लास से एक ग्लास पानी ऐड करेंगे, क्योंकि हम छोले बना रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है ग्रेवी वाली छोले बनाएँगे, है ना। तो इसीलिए अब इसे हम जो है बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे तीन से चार सीटी लगाएँगे। तो तीन से चार सीटी जो है वो लग चुका है। अब हम देखते हैं पानी जो पूरा एब्जॉर्ब कर चुका है। पहले हम चेक कर ले कहीं ये जल तो नहीं गया है। नहीं, ये जला बिल्कुल भी नहीं है बॉटम से, आप देख सकते हैं। बट पानी इसमें बिल्कुल एब्जॉर्ब हो चुका है। कोई नहीं, हम इसमें गर्म पानी ऐड कर देंगे। तो हम यहाँ पे जो है हाफ एंड हाफ ग्लास ही पानी ऐड करेंगे। एक बार चेक कर लेते हैं, अगर हाफ ग्लास से ज़्यादा की ज़रूरत हुई तो फिर हम एक्स्ट्रा ऐड कर देंगे। बट मुझे ये हाफ ग्लास बिल्कुल ठीक लग रहा है, इसे ज़्यादा ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। तो पूरा हमने जो है यहाँ पे हाफ ग्लास पानी ऐड किया है। तो इधर छोला जो है वो बिल्कुल बनके तैयार है। हम एक बार इसे लो फ्लेम पे भी पका लेंगे। चलिए हम एक बार आपको दिखाते हैं कि इस, ये कितना अच्छे से पक चुका है। काबुली चना आप देख सकते हैं तीन से चार सीटी में काफ़ी अच्छे से पक चुका है। इसे हम थोड़ा सा बॉईल दे देंगे और हम चलेंगे फ्राई करने की और tikki को। तो tikki को हमने हाफ एन आवर के लिए फ्रिज में रख दिया था और ये काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है। तो आप चाहे तो tikki को जो है वो फ्राई भी कर सकते हैं या फिर आप तवे पे इसे सेक भी सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो आप बिल्कुल वैसा करें। तो मैं यहाँ पे इसे फ्राई करूँगी। आप देख सकते हैं तेल से बिल्कुल धुआँ निकल रहा है। तो इस दौरान हम तेल को, फ्लेम को बिल्कुल करेंगे लो और हम इसमें वन बाय वन करके सारे tikki को ऐड कर देंगे। इसे हम क्या करेंगे, पहले थंब से इसे थोड़ा सा प्रेस करेंगे और इसे, इसे अच्छे से फ्लैट कर लेंगे और तब हम इसमें इसको ऐड कर देंगे। तो चलिए इसे हम टर्न करते हैं। दो से तीन मिनट हो चुके थे। इसे हमें काफ़ी क्रिस्पी बनाना है, इसलिए थोड़ा सा इसे हमें अच्छे से फ्राई करना पड़ेगा। इट मीन्स डीप फ्राई करना पड़ेगा। अगर आप इसे तवे पे सेक रहे हैं तो आप इसे थोड़ा अच्छे से डीप सेके, जिससे ये काफ़ी क्रिस्पी भी बनेगा। तो सबको हम जो है टर्न कर लें। एक तरफ से थोड़ा बहुत हो चुका है, दूसरी तरफ से बिल्कुल भी नहीं हुआ है, तो इसलिए हमें इसे दो से तीन बार जो है वो टर्न करना पड़ेगा और चेक करते रहना पड़ेगा। स्पैटुला से हम इसे थोड़ा थोड़ा डैप करते रहेंगे, जिससे कि जो है ये अब काफ़ी अच्छे से फ्राई हो जाए। इसे सेकने में तकरीबन जो है सात से आठ मिनट लग जाएँगे। आप देख सकते हैं ये जो है दोनों तरफ से इक्वली सिक चुका है। वैसे हम सबको एक बार टर्न करके देख लें।
इसे हम इसी तरीके से डैप करते रहेंगे, जिससे कि जो है ये काफ़ी अच्छे से फ्राई हो जाए। तो चलिए ये जो है लगता है हो चुका है। हम सबको एक बार फिर से चेक कर लेंगे, तो ये नहीं हुआ है तो उसे हम फिर से उसी तरह से पलट देंगे और इसे हम निकाल लेंगे। जो जो हो चुका है उसे जो है हम वो निकाल लेंगे। जब तक हम इधर निकालेंगे तब तक उधर जो नहीं हुआ है वो भी अच्छे से हो जाएगा। फ्लेम हम मीडियम रखेंगे, इसे हमें मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। तो आप देख सकते हैं tikki जो है कितनी ही क्रिस्पी काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। आप जैसा कि देख सकते हैं। तो चलिए हम इसकी chaat बनाने की ओर चलते हैं। तो chaat बनाने के लिए सबसे पहले हम एक प्लेट में डालेंगे इसके छोले। छोले आप बिल्कुल अपने नीड के हिसाब से ही लें, जितना आपको ज़रूरत हो। उसके ऊपर डालेंगे हम दो tikki. आप दो, तीन, चार जितने का मन हो उतने का भी एक बारी में बना सकते हैं। उसके बाद इसके ऊपर से हम फिर से डालेंगे छोले। अब हम यहाँ पे फ्रेश दही को फेंट लेंगे और दही फेंटने के बाद हम यहाँ पे आपको दही जितनी अच्छी अच्छी लगे दो से तीन टेबल स्पून हम यहाँ पे जो है दही को ऐड कर देंगे। अगर आपकी दही गाढ़ी है तो आप उसमें थोड़ा सा पानी मिला के उसे पतला कर सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे इमली की खट्टी मीठी चटनी। अगर आपके पास इमली की चटनी ना हो तो फिर आप यहाँ पे टोमेटो केचप भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे हरी चटनी। हरी चटनी आपको इजीली मिल जाएगा। अगर आपके पास नहीं है तो फिर आप यहाँ पे ग्रीन चिली सॉस भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे बारीक कटा प्याज ऐड करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे जो है ग्रीन चिली ऐड करेंगे। ग्रीन चिली बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको तीखा नहीं पसंद है तो आप ग्रीन चिली जो है वो स्किप कर सकते हैं। उसके बाद फिर हम यहाँ पे ऐड करेंगे चाट मसाला, जो इसका सबसे मेन इंग्रेडिएंट है, वो हम यहाँ पे लगभग one table one teaspoon add करेंगे। और उसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे black salt. Black salt just taste के लिए ये हम बिल्कुल कम ऐड करेंगे क्योंकि हमने बाकी सारी चीज़ों में सॉल्ट है, जैसे कि tikki में, छोले में, सब में सॉल्ट हमने ऑलरेडी ऐड किया है, तो हम बिल्कुल कम ऐड करेंगे। और हम इसके बाद यहाँ पे ऐड करेंगे अनार के दाने, अगर आपके पास है तो आप बिल्कुल ऐड करें। उसके बाद हम यहाँ पे कुछ बारीक कटी हरी धनिया ऐड करेंगे। मैं यहाँ पे सेब ऐड करना बिल्कुल भूल गई थी, तो अगर आपके पास है तो आप ज़रूर ऐड करें। तो लीजिए ये tikki chaat मसाला बनके तैयार है, आप ज़रूर इसे ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में बताएँ। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching, please like share and subscribe. Have a nice day.